नमस्कार दोस्तों, मैं हूं dr arpana. स्वागत है आप सब लोगों का आपके अपने चैनल में। दोस्तों, इस चैनल में हम लोग बात करते हैं कि कैसे homeopathy की दवाइयाँ हम लोगों को अलग-अलग मेडिकल कंडीशंस में, अलग-अलग बीमारियों में मदद कर सकती है। तो दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे पेट में अलसर के बारे में। तो अगर गैस्ट्रिक अलसर होता है तो आपको कैसे पता चलेगा कि ये गैस्ट्रिक अलसर के लक्षण हैं, क्या इसमें homeopathy की दवाइयाँ हैं जो आपको मदद कर सकती है। तो इसी विषय में हम लोग बात करेंगे कैसा होता है गैस्ट्रिक अलसर का दर्द और कैसे आपको homeopathy मदद कर सकती है। तो दोस्तों, अगर आप लोग मेरे चैनल में नए हैं तो वीडियो को देखने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल बटन को प्रेस कर दें ताकि आप कोई इन्फॉर्मेशन मिस नहीं करें जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ homeopathy के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक गैस्ट्रिक अलसर और homeopathy. तो दोस्तों, गैस्ट्रिक अलसर या पेट का अलसर सबसे पहले समझते हैं ये कैसे बनता है और क्यों बनता है। तो हमारा जो पेट है, हमारा जो स्टमक है, इसके अंदर लाइनिंग होती है, तो अलग-अलग परत होती हैं, तो एक म्यूकोजा की लाइनिंग होती है। अब जो पेट है, पेट में तो हमेशा एसिड प्रोड्यूस होता है ताकि खाना पच सके, डाइजेस्ट हो सके। अगर किसी कारण से जो म्यूकोजा की लाइनिंग है, जो कवरिंग है या प्रोटेक्टिव कवरिंग है जो हमारे स्टमक को बचाता है एसिड से, वहाँ कहीं पे कोई ब्रीच आ जाए, कट जाए या कहीं पे गैप आ जाए तो क्या होगा, वो एसिड चला जाएगा अंदर। अगर वो एसिड जाएगा अंदर तो वहाँ क्या करेगा, वहाँ पे छाले बना देगा, वहाँ पे सोर बना देगा, वहाँ पे अलसर बना देगा, वहाँ पे घाव बनाएगा। तो यही होता है गैस्ट्रिक अलसर। तो अगर घाव कहीं पे बनता है तो कैसा उसका दर्द होता है, एकदम से जलन वाली दर्द होना, खाते हैं तो जलन होता है, दर्द होता है, ऐसा लगता है पेट को ऐसे पकड़ के रखे। तो इस प्रकार के लक्षण या सिम्टम्स या दर्द होते हैं, पिंचिंग टाइप ऑफ पेन होता है। अच्छा, ये जो गैस्ट्रिक अलसर है ये स्टमक में बन सकता है या ये डिओडेनम में बन सकता है, तो इसका जो लोकेशन है ये अलग-अलग हो सकता है। अब गैस्ट्रिक अलसर बनता तब है जब या तो आपका हेलिकोबैक्टर पाइलोरी, ये एक बैक्टीरिया है तो इसके कारण से बनता है। दूसरा है एन एस ए I D, अगर आप बहुत ज़्यादा एन एस ए I D या नॉन स्टेरॉयडल एंटी इन्फ्लेमेटरी दवाइयाँ लेते हैं, इन शॉर्ट आप छोटी-छोटी चीज़ के लिए बहुत दवाइयाँ आप खाते रहते हैं, दवाइयाँ बात-बात पे दवाइयाँ लेते हैं जिसकी ज़रूरत शायद नहीं है, तो एन एस ए I Ds का ज़्यादा प्रयोग से ऐसा हो सकता है।
एक और कारण क्या है, अब कोई ऐसा कहता है ना मैं ज़्यादा दवाई लेता हूँ, ना मैं अल्कोहल लेता हूँ, ना मैं स्मोक करता हूँ, तो भी मुझे क्यों ऐसा हुआ? तो दोस्तों स्ट्रेस, तनाव, चिंता ये एक बहुत बड़ा कारण है। इनफैक्ट जो हमें बीमारियाँ होती हैं मोस्ट ऑफ द टाइम ये जो बीमारी का ट्रिगरिंग पॉइंट होता है या जो बीमारियाँ बॉडी में आती है उसका कहीं ना कहीं जो रीज़न है वो स्ट्रेस है। तो अगर स्ट्रेस बॉडी में रहे तो स्ट्रेस के वजह से भी हम कहते हैं स्ट्रेस अल्सर्स बन गए हैं, तो स्ट्रेस के कारण से भी गैस्ट्रिक अल्सर्स बन सकते हैं या पेट में छाले, घाव ऐसे बन सकते हैं। तो दोस्तों हेलिकोबैक्टर पाइलोरी, एनएसएआईडीज़ और स्ट्रेस, ये तीन मुख्य कारण हैं गैस्ट्रिक अलसर बनने के। अगर गैस्ट्रिक अलसर आपका ज़्यादा डीप हो गया तो इसके साथ साथ क्या लक्षण हो सकते हैं? जब वॉमिटिंग आती है, वॉमिटिंग के साथ खून आना या स्टूल्स के साथ, यानी जो आप मोशंस आप पास कर रहे हैं या आप मल त्याग कर रहे हैं उसके साथ भी आपको खून वगैरह जाए, क्योंकि अगर अलसर में अंदर ब्लीडिंग हो गई है तो जो ब्लड है वो आपको आ सकता है, वॉमिटिंग के थ्रू आ सकता है या वो स्टूल्स के साथ भी आ सकता है। इसके साथ साथ फर्दर परफोरेशंस वगैरह हो जाना या रीनल सिस्टम, किडनीज इफेक्ट होना, तो ये इसके और कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं। तो बेसिकली जितना बड़ा घाव होगा, जितना बड़ा अलसर होगा, उस हिसाब से इसके कॉम्प्लिकेशंस या सिम्टम्स हो सकते हैं। हमें ये समझना है कि गैस्ट्रिक अलसर क्यों होता है और हमें उसका बचाव करना है। तो क्यों होता है मैंने आपको बताया, तो अपने आप से दवाइयाँ वगैरह ज़्यादा नहीं लेनी है आपको। अगर एच पाइलोरी है तो उसका हमें ट्रीटमेंट देना है और स्ट्रेस यानी तनाव आपको नहीं करना है। तो ये हो गए हमारे गैस्ट्रिक अलसर के कारण। तो अब हम बात करेंगे कि गैस्ट्रिक अलसर में कौन सी homeopathy की दवाइयाँ हैं जो आपको मदद कर सकती है। दोस्तों हमारी सबसे पहली मेडिसिन गैस्ट्रिक अलसर के लिए है Argentum Nitricum. तो Argentum Nitricum की जो दवा है इसमें कैसा होता है कि जो दर्द है पेट का, ऐसा लगता है दर्द चारों तरफ फैल रहा है, रेडिएट हो रहा है, पेट में एक भारीपन है, पेट में हमेशा एक डिस्कम्फर्ट बना हुआ है, डकारें आती हैं, वॉमिटिंग होती है, नोजिया सा फील होता है और जो एक डिस्कम्फर्ट है वो हमेशा आपको बना रहता है। मन में डर लगना, एंग्जाइटी होना, घबराहट होना, ऐसे अगर आपको सिम्टम्स साथ में होते हैं और बेसिकली आपका जो दर्द है वो रेडिएट होता है, दर्द ऐसा लगता है चारों तरफ दर्द जा रहा है, पीछे तक दर्द जा रहा है, साइड में दर्द आ रहा है, तो ऐसे जब रेडिएट होता है पेन, तो ऐसे में Argentum Nitricum एक अच्छी मेडिसिन है जिसको हम कंसिडर कर सकते हैं गैस्ट्रिक अलसर के लिए। दोस्तों अगली हमारी मेडिसिन है Nux Vomica.
अब अगर कुछ भी खाना खाते आपका दर्द होता है, आपको आपकी प्रॉब्लम बढ़ जाती है, तो ऐसे में हम नक्स वॉमिका कंसिडर कर सकते हैं। नक्स वॉमिका के जो पेशेंट होंगे वो थोड़ा सा भी हल्का भी स्पाइसी मिर्ची कुछ भी खाएंगे तो उनकी तकलीफ़ बढ़ जाएगी। कोई भी स्टिमुलेंट्स हो, कॉफ़ी हो, चाय हो, एनीथिंग वो लेते हैं तो उनको ऐसे लगता है कि प्रॉब्लम बढ़ रही है। इनका हमेशा मोशंस जब भी पास करते हैं तो इनको लगता है मोशंस ठीक से हुए नहीं हैं। बार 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 मोशंस के लिए जाते हैं, चार बार छः बार, पर हमेशा लगता है एक अनसेटिस्फाइड फीलिंग है, मोशंस ठीक से नहीं हुए हैं, ऑफिस में बहुत ज़्यादा काम का प्रेशर है, देर देर तक रात को बैठकर काम कर रहे हैं, नींद अच्छी नहीं होती है। तो जब ऐसी प्रॉब्लम हो, पेट साफ़ नहीं होता है और थोड़ा सा कुछ खाते ही इनकी तकलीफ़ बढ़ जाती है, तो कई कई बार ये सोचते हैं कि हम खाना अवॉइड कर दें क्योंकि खाएंगे तो प्रॉब्लम होगी। तो ऐसे में जो नक्स वॉमिका मेडिसिन है वो आपको मदद कर सकती है। दोस्तों, अगली हमारी मेडिसिन है काली बाइक्रोमिकम। अब काली बाइक्रोमिकम में कैसा होता है कि पेशेंट एक्चुअली बता सकता है कि इस जगह पे मुझे प्रॉब्लम हो रही है, तो वो उंगली लगा के बताते हैं कि इस जगह पे मुझे प्रॉब्लम है और एक फिंगर से या फिंगर टिप से वो एरिया कवर हो जाता है, तो ऐसी प्रॉब्लम होती है। काली बाइक्रोमिकम जो दवा है ये बॉडी में सिक्रीशंस, जब स्ट्रिंगी सिक्रीशंस हो, इसके लिए भी हम यूज़ कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा बात करना इनको पसंद होता है, अपनी प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा एक्सप्लेन करते हैं, बहुत ज़्यादा बोलते हैं, इनको हमेशा कोई चाहिए इनकी, इनसे बात करने के लिए या प्रॉब्लम बताने के लिए। तो जब ऐसी पर्सनैलिटी हो और वो पर्टिकुलरली बता पाए कि मुझे यहाँ प्रॉब्लम है, मुझे इस टिप में प्रॉब्लम हो रही है, एक राउंड अलसर सा बनता है, तो ऐसे में हमारी मेडिसिन काली बाइक्रोमिकम बहुत ही अच्छी है और आपको मदद कर सकती है। दोस्तों, अगली हमारी मेडिसिन है लाइकोपोडियम। लाइकोपोडियम हमारे गैस्ट्रिक कंप्लेंट्स के लिए एक बहुत अच्छी दवा। लाइकोपोडियम में हम देखते हैं बहुत ज़्यादा गैस बन रही है, पेट में एकदम भारीपन है, गैस ज़्यादा बनने के साथ साथ एक खिंचाव का महसूस होता है और जो तकलीफ़ है, जो प्रॉब्लम है, ये सब बेटर होता है थोड़ा गर्म खाना खाने से। तो ये लोग हमेशा गर्म खाना खाना पसंद करते हैं। और अगर साथ में कोई रीनल प्रॉब्लम या किडनी प्रॉब्लम भी हमें दिखे तो अगेन लाइकोपोडियम हमारी एक बहुत ही इंडिकेटेड मेडिसिन होती है। मैंने गैस्ट्रिक कंप्लेन के बारे में बात करी है और एक्सेसिव गैस फॉर्मेशन के बारे में बात करी है और तीन दवा के बारे में मैंने आप लोगों को बताया है, लाइकोपोडियम, कार्बोवेज और चाइना। तो ये हमारे ट्रायोज ऑफ गैस फॉर्मेशन या एब्डोमेन में अगर डिस्टेंशन होता है तो ऐसे में हम इन तीनों दवा का प्रयोग कर सकते हैं। लाइकोपोडियम खास तौर से अगर गैस्ट्रिक अलसर बन रहा है तो उसके लिए बहुत अच्छा है जब गर्म खाना खाने के बाद बेटर महसूस होता है या पेशेंट को थोड़ा कंफर्टेबल लगता है। दोस्तों, अगली हमारी मेडिसिन है हाइड्रास्टिस। हाइड्रास्टिस में हम देखते हैं कि गैस्ट्रिक अलसर के साथ साथ वज़न घटना, खाना जब खाते हैं उसके बाद वॉमिटिंग हो जाती है, खाना को रिटेन नहीं कर पाते, बहुत टाइम से गैस्ट्रिक इन्फ्लेमेशन या क्रॉनिक गैस्ट्राइटिस से जो लोग सफ़र करते हैं तो इनके लिए हाइड्रास्टिस एक बहुत अच्छी मेडिसिन है। हाइड्रास्टिस में हमेशा वेट लॉस एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट इसमें सिम्टम रहता है और वॉमिटिंग वाली चीज़ थोड़ा सा भी जितना खाते हैं उसमें थोड़ा सा ज़्यादा खा लिया तो वॉमिटिंग हो जाएगी, तो ऐसे में हाइड्रास्टिस मेडिसिन को हम कंसिडर कर सकते हैं। तो दोस्तों मेडिसिन्स और भी हैं, ये पांच हमारी बहुत ही इंडिकेटेड दवाइयाँ रहती हैं। homeopathy में जो दवाइयाँ हैं वो सिम्टम के अनुसार आपको दिया जाता है। गैस्ट्रिक अलसर के लिए हमें इन्वेस्टिगेशंस कराना ज़रूरी है ताकि टाइम रहते इसका ट्रीटमेंट किया जा सके। इसके लिए सबसे जो बेहतर इन्वेस्टिगेशन है वो है एंडोस्कोपी। तो एंडोस्कोपी कराने से प्रॉपर या सटीक तरह से पता चल सकता है कहाँ पे आपको गैस्ट्रिक अलसर है, कितना बड़ा आपका अलसर है और उसी हिसाब से इसका फिर ट्रीटमेंट किया जा सकता है। तो दोस्तों ये थी इन्फॉर्मेशन अबाउट गैस्ट्रिक अलसर। मैं उम्मीद करती हूँ कि अभी जो इन्फॉर्मेशन मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया गैस्ट्रिक अलसर के बारे में, आपने इसको पसंद किया है तो अवश्य वीडियो को शेयर करें अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ ताकि बाकी लोग भी इस इन्फॉर्मेशन का बेनिफिट उठा सके। आप वीडियो को अवश्य लाइक करें, कमेंट करें। अगर चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि ऐसी ही और भी इंफॉर्मेटिव वीडियोस आपको मिलती रहें। अगर आप चाहते हैं मेरे से अपॉइंटमेंट बुक करना, जाए मेरे वेबसाइट dr arpana dot com पे और वहाँ बड़े ही आसानी से आप अपना अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो मेरे ऑफिस के WhatsApp नंबर पे केवल WhatsApp के माध्यम से मैसेज भी भेज सकते हैं और वहाँ पे भी आप लोगों को अपॉइंटमेंट की सारी डिटेल्स मिल जाएंगी। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, स्वस्थ रहिए। Thanks for watching.